इंडिया के दो बड़े बिजनेस हाउसेस वाडियाज और टाटाज वैसे तो कुछ साल से एक दूसरे के खिलाफ ही है, मगर एक समय था जब ये दोनों फैमिलीज एक साथ थी। साल 1971 में जब Neville Wadia अपने एसेट्स बेचकर स्विट्जरलैंड जा रहे थे, तब उन्होंने अपना टेक्सटाइल बिजनेस भी रामा प्रसाद गोयनका को बेचने का सोचा। डील होने की खबर सुन के Nusli Wadia अपने पिता Neville Wadia के खिलाफ विद्रोह कर बैठे। इसमें उन्होंने अपने दूसरे फैमिली मेंबर्स और मेंटोर jrd tata को अपने साथ लेकर कंपनी में 11 परसेंट स्टेक भी खरीद लिया। साथ ही में उन्होंने एम्प्लॉय से कहा कि वो अपनी सेविंग्स ओपन मार्केट से कंपनी के शेयर्स खरीदने में लगा दे। इसके बाद Nusli Wadia अपने पिता से कहते हैं, मुझे किसी यूरोपियन देश में सेकंड क्लास सिटीजन बनकर नहीं रहना है, बल्कि अपने देश में रहकर Bombay Dyeing को चलाना है। ये सुनकर पिता Neville Wadia गोयनका जी को डील कैंसिल करने के लिए पांच लाख ऑफर करते, लेकिन वाडियाज के साथ अपनी दोस्ती की वजह से गोयनका जी उनसे पैसे नहीं लेते।